प्रिये दोस्तो नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में मैं भगवान सिब की पूजा करने की कुछ विशेश नियमा को बताने जा रही हूँ जिनका पालन करने से मादेब जी भोच जल्दी प्रशन हो जाते हैं अधिक्तर लोग भगवान सिब को प्रशन करने के लिए पूजा अर्चना करते हैं सिब पूजा का कुछ नियम हैं जिनका पालन सबको अवश्य करना चाहिए जिनका पालन अवश्य करना चाहिए बेल पत्र कैसे चड़ाना है इसके बारे में भी पताया दिया है विधी पूर्वक पूजा करने से भगवान सिफ जल्दी प्रशन हो जकते हैं भगवान सिफ संकर की पूजा प्रतिदिन करनी चाहिए सिफ क्रपा से जीवन के हर संकर्ट और कष्ट तूर होते हैं मन की मुरादें पूरी होती है चड़ाना है तो या जल से अवशे करना हो या फिर सिब लिंक की परिक्रमा करनी हो सबका अपना अपना अलग नियम है। जलावशे की सही वीधी है जब भी जलावशे करना हो तो गंगाजल साप पानी या गाय के दूसरे अवशे करें। सिप पर जल से अब से करते हुए ध्यान रखें कि जल धारा पतली और धीमी गती के साथ गिरे तीब्र गती के साथ जलवशेक ना करें जलवशेक हमेशा पूर्ब दिसा की और मुख करकर ही करें साथ ही इस बात का विध्यान रखें कि सिपलिंग का जलब शेख बैट कर या जुक कर ही करें सीधे खड़े होकर जलब शेख ना करें बेल पत्र के बिना सिपजी की पूजा अधूरी है तीन पत्तवाला सावद बेल पत्र सिप को अर्पित करें बेल पत्र को चिकनी सते की तरफ से सिवलिंग पर चड़ाना चाहिए यदि आपके पास बेल पत्र नहीं है तो आप परेसान नहों बेल पत्र के अलावा भांग गतूरा आग या मदार का फूर समी के पत्ते आदि भी अर्पित कर सकते हैं सिवलिंग के दोरान कभी भी सिवलिंग की पूरी परिक्रमा नहीं करनी चाहिए सिवलिंग के वाई और से परिक्रमा सुरू करके और अर्थ चंदकार तक जाक के बापिस अपने इस्थान पर लोट आए सिव लिंग की जला हारी जहां से जल नीचे गिरता है उसे कभी भी नहीं लांगना चाहिए इस बज़े से हमेशा सिव लिंग की आधी परिक्रमा ही करते हैं अधिकतर लोग जब सिव मंदिर जाते हैं तो जल आधी घर से लेकर नहीं जाते बलकि मंदिर के प्रांगर से ही जल लेकर सिबलिंग का अवशे कर देते हैं या फिर पूजा के समय कुछ चीजें जैसे चंदन, सिंदूर, चावल, दूप, आदी कम पढ़ जाते हैं तो मंदिर में मौझूद या अन्न किसी ब्यक्ति से मांग लेते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए ऐसा करने से पूजा का पूड़् फल प्राफ्ट नहीं होता इसके साथ भी घर का बास्त दोस्त भी समाप्त नहीं होता है जब भी आप सिब मंदिर जाएं तो समझत पूजा सामिग्री घर से ही साथ लेकर जाएं मंदिर में या घर पर जब भी सिब लिंकी पूजा करें तो सबसे पहले आच्मन आदिस सुद्धी जरूर कर लें श्यम को सुद्ध करने के बाद ही पूजन करें सिप जी को कुछ चीजें कभी भी नहीं चड़ानी चाहिए धर्म सास्त्रों में भवान सिप को कई चीजें अर्पित ना करने की सला दी गई है भवान सिप को अखंड चावर, नारियल, सिंदूर, संग, यजल, तुलसी दल, चंपा और केबड़े के फूल आदी चीजें अर्पित ना करें चीजों को अर्पित से महादेव अप्रशन हो जाते हैं ये सबी बस्तु में सिप पूजा में बर्जित हैं अगर आप भवान सिप का आसिरवात पाना चाते हैं तो देवों के देव, महादेव के संग, माता पारवती की भी पूजा करें पूजा करते समय एक बात का अवसे ध्यान रखें कि सिप जी की पूजा के साथ साथ सिप परवार के सबी सदस्यों की पूजा उपासना करें अक्सर ऐसा देखा जाता है कि सादक कार्द के जी की पूजा करना भूल जाते हैं अत्यभवान कार्द के और नंदी जी की भी पूजा गर की साफ सफाई का विशेज ध्यान रखें। सिर्फ इतना ही हर हर मादेल।